मेंडेल का सिद्धांत, एक संकर संतति का प्रयोग। हमारा स्वरूप और हमारा वर्तन ये हमारे अभिभावकों की कुछ विशेषताओं के संयोग और कुछ जिस वातावरण में हम रहते हैं उसके कारण होता है। हमें हमारे आधे डीएनए हमारी मां से और आधे डीएनए हमारे पिताजी से प्राप्त होते हैं। इन दोनों गुणसूत्रों का ही मेल होता है जो हमारी पहचान बनता है। मेंडेल वे वैज्ञानिक थे जिन्होंने इस वंशानुक्रम के ढांचे का अध्ययन किया और इस अध्ययन के लिए उन्होंने मटर के पौधे को नमूने के रूप में इस्तेमाल किया। उन्होंने मटर के पौधे पर पद्धतिबद्ध प्रयोग किए। इन प्रयोगों के परिणाम बड़े ही रोचक थे। आपके पुस्तक में आप मेंडेल का लघु जीवन परिचय पढ़ पाएंगे। चलिए अब हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि उन्होंने यही पौधा क्यों चुना होगा और मटर के पौधे की कौन सी विशेषताओं को उसने अध्ययन करने के लिए चुना होगा। मेंडेल ने मटर के पौधे को चुना क्योंकि वो पौधा उगाने में आसान है और जल्दी भी उगता है। स्वयं गर्भाधान की क्रिया उसमें होती है। ऐसे मटर के पौधे में जोड़ तोड़कर अनेक परस्पर विरोधी विशेषताओं को देखना अधिक आसान है। स्वयं गर्भाधान का अर्थ है एक ही फूल के स्त्री और पुरुष भाग में यौन प्रजनन प्रक्रिया होती है और बीजों का निर्माण होता है जो वंशज पौधों का निर्माण करते हैं। मटर के फूल पर ही मेंडेल नपुंसककरण की प्रक्रिया कर सकते थे, अर्थात उन्होंने कुछ फूलों में से पुरुष प्रजनन अवयवों को निकाला ताकि उनमें स्वयं गर्भाधान की प्रक्रिया न हो पाए और जिससे वे किन दो प्रकार के फूलों का संकर करना ये चुन सके। चलिए अब हम मेंडेल द्वारा मटर के पौधे की कौन-कौन सी विशेषताओं का अध्ययन किया गया था ये देखते हैं। आप अभी आपके सामने सात विशेषताओं की सूची देख रहे हैं। बीज का आकार, बीज का रंग, फूलों का आकार इत्यादि। उन्होंने विशेषताओं को इस प्रकार चुना जिसके कारण एक ही विशेषता के लिए उन्हें दो अलग लक्षण मिल सके। उदाहरण के लिए अगर मेंडेल पौधे की ऊंचाई इस विशेषता का अध्ययन कर रहे हो तो जिन दो अलग लक्षणों का उन्होंने अध्ययन किया वे लक्षण थे लंबे और बौने पौधे। इसका अर्थ है कि दिए हुए पौधों में से कितने लंबे हैं और कितने बौने हैं ये उन्होंने गिना। इसी प्रकार से उन्होंने अन्य लक्षणों का भी अध्ययन किया। अब हम उनके द्वारा किए गए पहले प्रयोग के बारे में जानेंगे जिसे उन्होंने एक संकर प्रयोग कहा। एक संकर का अर्थ है इन प्रयोग की श्रृंखला में एक समय में सिर्फ एक ही विशेषता का अध्ययन किया गया था।
प्रयोग की पहली पायदान पर मेंडेल ने लंबे और बौने पौधों का संकर किया और उनके द्वारा निर्मित वंशजों का निरीक्षण किया। जिन लंबे और बौने पौधों का उन्होंने इस प्रकार के लिए चयन किया था, वे शुद्ध प्रभावी पौधे थे। इसका अर्थ है, उन्होंने लंबे पौधे का लंबे पौधे के साथ संकर किया और उसके वंशज पौधों को इकट्ठा किया जो लंबे थे। उन्होंने इन वंशज पौधों में से फिर से लंबे पौधों को चुना और उनका फिर से संकर किया। इस प्रक्रिया को उन्होंने तीन चार पीढ़ियों तक दोहराया और फिर उसमें से एक पौधे को उन्होंने एक संकर प्रक्रिया के लिए लंबे जनक के रूप में चुना। उन्होंने यही प्रक्रिया बौने पौधों के साथ दोहराई और उनमें से बौने जनक को संकर के लिए चुना। आप अपने स्क्रीन पर इन्हीं जनकों को देख रहे हैं। अब इन जनकों को उन्होंने संकरित किया और उनसे प्राप्त बीजों को इकट्ठा कर उन्हें बो दिया। दो तीन महीनों के बाद उन्होंने वंशज पौधों की लंबाई नापी। लगभग सारे वंशज पौधे लंबे थे। इसका अर्थ है, भले ही दोनों में से एक जनक बौना था, सारे वंशज पौधे लंबे निर्माण हुए। अब मेंडेल ने इन वंशज पौधों में से दो पौधों को आगे के संकर के लिए जनक के रूप में चुना। इस संकर में दोनों जनक लंबे थे। पहले वाले संकर से निर्मित वंशज पौधे। पहले की तरह इस प्रक्रिया में भी बीजों को इकट्ठा कर उन्हें बोया गया और फिर वंशज पौधों का निरीक्षण किया गया। इस बार आश्चर्यजनक परिणाम थे। सारे वंशज पौधे लंबे नहीं थे, कुछ बौने भी थे। मेंडेल ने ये प्रयोग प्रतिकृति में किए थे, अर्थात उन्होंने एक बार में सिर्फ़ एक ही संकर नहीं किया था, समांतर रूप में अनेक संकर किए थे। उन्होंने पहले संकर में से अनेक पौधों को इस संकर में जनक के रूप में चुना था। उनके दूसरे प्रयोग के संकर में जितने लंबे या बौने पौधे हुए, उनका वास्तविक आंकड़ा था सात सौ सतासी लंबे पौधे और 277 बौने पौधे। इनका अनुपात था दो सौ सतासी अनुपात 277, जो दो दशमलव चौरासी अनुपात एक आता है। आइए अब हम एक संकर संतति प्रयोग संक्षिप्त विवरण देखते हैं। पहले संकर के समय जबकि प्रथम जनक शुद्ध प्रभावी लंबा पौधा था और दूसरा जनक शुद्ध प्रभावी बौना पौधा था, इस संकर के परिणाम स्वरूप जिन वंशज पौधों की निर्मित हुई वे लंबे थे। इन जनकों को जनक पीढ़ी या P1 कहा गया और जो जनक इनसे निर्माण हुए उन्हें F1 या प्रथम संतानीय पीढ़ी कहा गया। अंग्रेज़ी भाषा में इसे फिलाइल कहा गया, जिसका अर्थ पुत्र या पुत्री से या उनसे संबंधित था। दूसरे संकर के लिए इन्हीं वंशज पौधों में से जनकों को चुना गया था। दूसरी पीढ़ी के जनक पौधे लंबे थे और जो वंशज पौधे तैयार हुए वे अधिकतर लंबे थे, पर उनमें से कुछ पौधे बोने भी थे।
इन वंशज पौधों को F2 या द्वितीय संतानीय पीढ़ी कहा गया। इसमें लंबे पौधों का बौने पौधों के साथ अनुपात दो दशमलव चौरासी अनुपात एक था। इससे मेंडेल को इस बात का एहसास हुआ कि भले ही P1 पीढ़ी और F1 पीढ़ी के पौधे लंबे हैं, फिर भी वे एक दूसरे से भिन्न हैं। P1 पीढ़ी के लंबे पौधों के दोनों जनक लंबे ही लंबे थे, पर F1 पीढ़ी के लंबे पौधों के दोनों जनक में से एक जनक लंबा और एक जनक बौना है। एक संकर संतति प्रयोग के परिणामों के आधार पर निकाले गए निष्कर्ष। मेंडेल ने एक संकर संतति प्रयोग के आधार पर यह निष्कर्ष निकाला कि ऐसे कुछ कारक होते हैं जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संक्रमित किए जाते हैं। इन्हीं कारकों के कारण वंशज अपने जनकों से कुछ विशिष्ट लक्षणों को विरासत में पाता है और हम जानते हैं कि ये कारक और कोई नहीं, हमारे जीन्स होते हैं। पर मेंडेल को उस समय इस बात की भनक तक नहीं थी कि डीएनए कैसे दिखता है या फिर जीन्स क्या होते हैं। मेंडेल ने यह निष्कर्ष निकाला कि लंबे पौधों के कारक बौने पौधों के कारकों पर अधिक हावी हुए हैं। आइए पहले इन दो पारिभाषिक शब्दों के बारे में समझ लेते हैं। जनुक विधा का अर्थ होता है प्राणियों की जनुकीय रचना, प्राणियों के कोशिका केंद्रक में प्रस्तुत विविध कारकों का संयोग, और स्वरूप विधा का अर्थ होता है प्राणियों का रूप और उनकी बाह्य विशेषताएं या दृश्य लक्षण। चलिए अब ऊपर वर्णित दोनों संकरों के बारे में इन कारकों को ध्यान में रखते हुए पढ़ते हैं। पहले संकर में जनक शुद्ध प्रभावी अर्थात लंबे और बौने थे। इसका अर्थ है कि शुद्ध प्रभावी लंबे पौधों में दो कारक थे, टी और टी, बड़ा वाला टी और बड़ा वाला टी। वहीं दूसरी ओर बौने पौधों में जो दो कारक थे वे थे टी और टी, मतलब छोटा वाला टी और छोटा वाला टी। युग्मक के निर्माण के दौरान हर एक पौधा संतति को एक एक कारक देता है और इस प्रकार संतति पौधे के पास अब दो कारक हैं, बड़ा वाला टी और छोटा वाला टी। इसमें सारे वंशज पौधे लंबे थे। सारे संतति पौधों की जनुक विधा बड़ा वाला टी और छोटा वाला टी है और उनकी स्वरूप विधा है लंबाई। चलिए अब हम दूसरे संकर की बात करते हैं। दूसरे संकर के जनक पौधे पहले संकर के लंबे वंशज पौधे थे। इन सारे लंबे पौधों की जनक विधा एक बड़ा टी और एक छोटा टी थी। युग्मक के निर्माण के दौरान हर एक पौधा दो प्रकार के युग्मकों का निर्माण करेगा, एक में एक बड़ा वाला टी और दूसरा छोटा वाला टी। इस प्रकार वे दो युग्मक प्रजनन के दौरान किस प्रकार से एक रूप होंगे, इसकी चार अलग-अलग प्रकार की संभावनाएं निर्माण हो जाती हैं। इन्हीं संभावनाओं को पनेट स्क्वायर द्वारा दिया गया है।
संभावना है कि बड़ा वाला टी प्लस बड़ा वाला टी, बड़ा वाला टी प्लस छोटा वाला टी, छोटा वाला टी प्लस बड़ा वाला टी या फिर छोटा वाला टी प्लस छोटा वाला टी हो सकता है। पनेट स्क्वायर द्वारा हमें संभावित नतीजों के बारे में सैद्धांतिक संभावनाओं का पता चलता है। इसी कारण अगर हम जनुक विधा के अनुसार देखें कि 25 प्रतिशत संभावना है कि वंशज पौधों में बड़ा टी और बड़ा टी हो, या फिर 50 प्रतिशत संभावना है कि वंशज में बड़ा टी और छोटा टी हो को, या फिर 25 प्रतिशत संभावना है कि वंशज में छोटा टी और छोटा टी हो। पर अगर हम स्वरूप विधा की दृष्टि से देखें तो पाएँगे कि 75 प्रतिशत संभावना है कि वंशज पौधे लंबे होंगे, क्योंकि बड़ा टी और बड़ा टी हो या बड़ा टी और छोटा टी हो, इन दोनों का परिणाम लंबे पौधे के निर्माण में ही होगा। इस मामले में 25 प्रतिशत ही संभावना है कि बौने पौधे की स्वरूप विधा हो, क्योंकि बौने पौधे के लिए आवश्यक जनुक विधा छोटे टी और छोटे टी सिर्फ़ एक ही है। अब जब हमने उन सारे प्रयोगों को देखा और एक संकर संतति प्रयोग के परिणामों को भी जाना, तो अब हम कुछ पारिभाषिक शब्दों के अर्थ जान लेते हैं। इनमें से पहला शब्द है कारक। मेंडल कारक को परिभाषित करते समय कहते हैं, वो जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संक्रमित किए जाते हैं। अब हम जानते हैं कि कारक वास्तव में जीन्स हैं, जो हमारे गुणसूत्रों का भाग होते हैं। प्रजनन के दौरान वास्तव में गुणसूत्र एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संक्रमित होते हैं। दूसरा शब्द है जेनेटिक तत्व, एलेली। ये जेनेटिक तत्व दो भिन्न प्रकार के होते हैं, जो एक ही जीन में पर अलग-अलग अनुकूल गुणसूत्रों पर होते हैं। समयुग्मक का अर्थ है सजीव के एक ही जीन में दो समान प्रकार के जेनेटिक तत्व का होना, जैसे बड़ा टी और बड़ा टी या फिर छोटा टी और छोटा टी। विषम युग्मक का अर्थ है सजीव के एक ही जीन में दो भिन्न प्रकारों के जेनेटिक तत्व का होना, जैसे बड़ा टी और छोटा टी। अगले वीडियो में हम द्विसंकर संतति के प्रयोग के बारे में देखने वाले हैं।